पांच दिनों में एक परसेंट, एक साल में 5 परसेंट, पांच सालों में 500% का रिटन दिया है इस शेर ने, तृइड एंट आगे चल का फिर से मल्टी बैगर तरह रिटन देगा और ये 100 रुपे के ऊपर डेफिनिटली जाने की दियाई कर रहा है, गौर्मेंट का बहुत पर मिल रहा है Trident का investment की अगर बात की जाए तो देख Trident के home textile company ने जो कि एक subsidiary है Trident Global BV में invest किया है जो wholesale business textile provide करते है paper non-food consumption goods and clothing accessories यूरोप के area में इसको निवेश किया है अब क्या है advantage जहां पर इसको करने के लिए इंडिया से जो आप cotton fabric बनाते हैं वो बहुत बड़ी demand है western countries में यूरोप countries में और US countries में जिसके लिए ये joint venture इनको further facilitate करेगा अपने products को इंडिया से बाहर export करने के लिए और देखे आपको पता होगा अगर आप कोई भी कपड़ा इंडिया में जो खरीद रहा है माल लीजे वो एक हजार रुपे का आपने खरीदा है इंडिया में अगर वो ही खपड़ा same exact चीज आप बाहर जाके खरीदेंगे तो कम से कम आपको 50 डालर में मिलता है US में तो यानि की वो ही product सिर्फ export कीजे और आपको 5K का उसमे revenue generated होगा तो ये बहुत बड़ी profitability है जो इस company को इस तरह से इनके joint venture से बहुत help मिलेगा आगे चलकर भी diversity of sector होना का एक advantage मिलेगा कभी textile चलता है कभी paper चलता है कभी chemical चलता है कभी energy sector चलता है पर जब भी stock market में चलेगा ये stock हर phase में अब tick में रहेगा क्योंकि cyclical जैसे भी चलते हैं उसमें काफी अच्छा advantage मिलेगा Trident को compare to other companies के लिए तो हमारे साब से Trident को जो stock है वो आगे चलकर आपको एक बहुत ही positive return देगा और देखे इन्होंने किर्ती जी को अपना brand ambassador भी बनाएब है जिसके लिए इनको बहुत ही positive trend रहेगा market cap और revenue और ये profitability सारी के सारी इनकी अच्छी है promoter की holding 73% के आसपा से जो की बहुत ही positive trend समझा जाएगा और देखे overall अपने sector में सबसे अच्छा return दे रहा है Trident इस तरह से अगर देखा जाए तो profitability भी इसकी सबसे अच्छी है यहाँ पर Trident की तो ये एक positive trend है Trident का company के reference में देखा जाए देखे historically इसने बहुत significant रिटन ये पांच गुना डगाया पांच करोन हो गया उसका वहाँ पर आगे profitability company है और diversify business की होने की वज़े से इसमें further uptick आने की उम्मीद रहेगी अब भारत की सरकार को एक प्रियत्न ये है कि यहाँ पर जो मोदी जी का third term आया है उसमें youth की employment को improve किया जाए क्योंकि पिछले दो sector में ये एक चीज है जो की मोदी जी की government अच्छी तरह से successfully implement नहीं कर पाई है अब देखे अगर इंडिन टेक्स्टाइ इंडिस्टी को देखा जाए 30% हम export करते है और second largest employer है यहाँ पर इंडिया का आप बोलेंगे क्या IT है largest employer नहीं आप समझे गौर्णमेंट का अगर सबसे दाए employment देखे जाए वो खेती में होता है और farming के बाद textile industry है इसलिए Trident को PLI scheme का भरपूर फायदा मिलेगा और आगे भी कम से कम 3 PLI scheme launch होंगी जो इस मोधी 3.0 में helpful रहेंगी यहाँ पर Trident जैसी companies को इससे उनका निवेश improvement होगा और अगर निवेश improvement होगा तो जो government का employment का target है आगे youth को उसके लिए यह एक simple करवाई है कि यहाँ पर चाहे बढ़ा लिका हो चाहे high school हो, चाहे graduate हो चाहे post graduate हो, सबके लिए telecom sector में बहुत बढ़ी आतरगी job मिलेगी, तो हमारे साबसे देखिए farming के बाद यह second largest employer है और innovation इसमें बहुत बड़े level पर किया जा रहा है Trident Company के अगर बात की जाए तो innovation में इन्होंने Trident यहाँ पर इनको patent पिला है Terry Fabric, weave and resulting in Terry Fabric जो की Terry Towel यह बहुत बड़े level पर अपने export कर रहे हैं और यह patent है, Government of India ने इसको issue कर दिया था यहाँ पर Terry Towel का business growth दिखा जाए तो करीब-करीब 200% का business growth है और international market पर इस Terry Towel की बहुत जादा demand है तो यह एक positive trend है overall आपके इस fabric के लिए और इसकी growth जो है sales आगे चलकर और भी तेजी से बढ़ेगी जिसकी वज़े से यह एक multi-bagger stock आपको अभी पैनी के rates में मिल रहा है existing and capacity जो बुधीनी manufacturing unit है उसकी करीब-करीब 5 million के आसपास बढ़ा दी गई है इनोंने यहाँ पर और इसको capacity करीब-करीब 82% utilization पर चल रही है जो कि बहुत बढ़िया है इनके लिए utilization अगर देखा जाए operating cost अगर आपकी efficiency 82% पर operate कर रही है compare to 50% के तो यह आलोक industries के मकाबले कापी अच्छा stop माला जाएगा इस parameter के basis पर देखे इनोंने investment किया था तरीका आट्सो तीस करोड का और यहाँ पर जो इनकी term loan raise किये है वो initially थोड़ा सा expense रहेगा जिसके विसे profitability थोड़ी कम दिखाए देगी बड़ आगे चलकर यह unit बढ़ रही है और इसका profitability बहुत जाद रहेगा power sector को भी देखा जाए तो Trident ने यहाँ पर 1.1 megawatt का solar power project implement किया है इसी unit में दुधीनी में और यहाँ पर अब इनकी जो install capacity हो गई वो 29.5 megawatt की हो गई है जिसके चलते वे इनको बाहर से कुछ भी energy की ज़रुत नहीं पड़ेगी और जो यह निवेश किया हुआ है यह आगे आने वाले दो सालों में आनका net positive return बनेगा और आगे इनका कोई expense नहीं रहेगा बिजली के लिए जो की carbon footprint में इनका reduce होगा और साथ साथ में इनका margin जो है बहुत तखड़ी तरह से improve होगा हम अपने stock market में सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप निवेश करते हैं तो आप fiberfile उतिहान रखिए किसी भी stock में 5% लग निवेश नहीं कीजेगा और आपको कम से कम 5 अलग लग stock में निवेश करना होगा अगर आप ideally portfolio में देखे तो 20 कम से कम stock होने चाहिए आपके पास में penny stock में 2% का recommendation करते हैं अब अगर valuation की बात की जाए तो देखे ये stock 20 के नीचे कभी भी दिखाई दे त 35 के असपास आ चुका है और अगर ये आपको short term में कभी साल भर डिर साल के अंदर अगर ये over value value मिलता है जो कि 75 तक की देंच है वहाँ पर आप थोड़ा profit कि लिए फिर से वापिस fair value माएगा तो फिर से आप इसको खरीद सकते हैं ये इसकी strategy रहेगी अई ज़र चलकर इसका consolidation हुआ जो कि एक बहुत अच्छा parameter ना जाएगा lower level 34 से बढ़कर 42 तर गया फिर 38 तक यहाँ पर इन्होंने अपना momentum बना के रखा है volume बढ़ रहे हैं जो कि इसके लिए एक बहुत ही positive trend है देखें ये जो spike आया ये volume के साथ आया अब क्यों important है ये volume का spike अगर देखें पिछले historical data के हसाब से देखा जाए तो ये जो spike आया था इससे पहले यहाँ पर आया था तो देखें इसने अब ये clear indicate किया है कि काफी अच् चुकी है इसकी 35 के आसपास मैं 349 के आसपास ये काफी time से 3 महिने से consolidate कर रहा है तो ये clear indicate है कि यहां से आब ये breakout के लिए तयार हो रहा है और ये volume के साथ इसमें आना शुरू है आप यहाँ पर इस volume के comparison में तो ये clear indicate है कि अब वापिस buying interest आ गया है stock में और ये stock आगे चलनन देगा वो सकता है आपको और rally zone में 6 मेंने के अंदर ही ये stock मिल जाए बुलिंजर बैंड को देखेंगे बुलिंजर बैंड की direction अभी यहां से थोड़ी सी उपर होने शुरू हो गई है और यह बहुत ही strong support के आसपास है 38 के आसपास यहां पर अपने bandwidth 13 जो की एक normal range बाने जा जाल रहा है तो जैसे ही यह जो की थर्टीट के आसपास है 39 के ऊपर क्रॉस करता है तो यह long term moving average 200 के ऊपर पहुंच जाएगा ज्योंकि पॉस्ट रहेगा आप काफी लोग हमसे पूछते हैं कि सरी आप trend कैसे निकालते हैं देखें बहुत simple है आपने पिछले दो साल तीन साल का एक overall trend बनाया यह weekly chart है आपको दिख रहा होगा तो इसमें जो high बना था वो करीब करीब 70 के आसपास बना था जो की 2022 के शुरूम बना था और यह यहाँ पर जो इसका low बना है वो करीब करीब 3 रुपे 40 पैसे के आसपास बना है तो इसका अगर आप Fibonacci arch निकालेंगे तो तो सबसे पहला जो इसका support होना था वो 45 का जो उसने break किया उसके बाद जो next minor support है वो है 37 जो उसने तो भी break कर देता अब यह अगला जो support रहेगा अब यहाँ पर हमारे साब से काफी अच्छा consolidation हो चुका है अब यह 39 और 30 के आसपास उससे नीचे नहीं जाएगा तो जो current रेंज में आप triangle pattern implement कर लिए triangle pattern होता कैसे है आपका triangle pattern का upper range रहेगा low range रहेगा आपको इस तरह से खरीदना इस range में कि उपर की range में कम खरीदेंगे नीचे की range में ज्यादा खरीदेंगे ताकि आपका जो center है जो average है वो इस triangle की center of gravity के आसपास रहे यानि कि आपका जो average होना च चाहिए और हमेशा दिहान दखिए कि आप 5% से जदा अपने portfolio को किसी भी एक stock में निवेश ना करें यह आपके लिए एक healthy indicator होता है अपने portfolio को diversify करने के लिए कोई question है तो point box में आलेगा जाहिन